जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो मैनेजमेंट अकाउंटिंग का आज हम लोग दूसरा लेक्चर पढ़ने जा रहे हैं और दूसरे लेक्चर की स्टार्टिंग आपका किस पॉइंट से हो रही है बेटा, ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि difference between the financial accounting and the management accounting, यानी Financial अकाउंटिंग और मैनेजमेंट अकाउंटिंग में सर क्या अंतर है। भाई सीधी सी बात है, अगर हम लास्ट क्लास की बात करें तो लास्ट क्लास में मैंने आपको कई सारी चीज़ें बताई थी, लेकिन अब आपसे स्पेशली पूछ रहा है कि सर बताओ हम फाइनेंस में क्या-क्या करते हैं या मैनेजमेंट में क्या-क्या करते हैं। तो देखिए बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो आपका फाइनेंस में कवर होती हैं और बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो आपका किस में कवर होती हैं, मैनेजमेंट में। तो वन बाई वन हम लोग इसे क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला पॉइंट है, कहता ये आपका Cost वाला आ गया क्या, हाँ ये रहा, financial accounting and management accounting. चलिए सबसे पहला पॉइंट आपका क्या है बेटा, कहता है यूज़र ऑफ द रिपोर्ट. क्या कहता है आपका, यूज़र ऑफ द रिपोर्ट. तो जब हम यूज़र ऑफ रिपोर्ट की बात करते हैं तो ध्यान से सुनिएगा, Financial अकाउंटिंग में क्या बोला मैंने, Financial अकाउंटिंग में बेटा हम दो तरीके के यूज़र से डील करते हैं। कितने तरीके के यूज़र से डील करते हैं? दो तरीके के यूज़र से डील करते हैं। एक होता है हमारा कौन सा यूज़र, इंटरनल यूज़र, और दूसरा हमारा कौन सा होता है आपका एक्सटर्नल यूज़र। भाई इंटरनल यूज़र का मतलब क्या कि सर ऐसा, ऐसे यूज़र जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन से डायरेक्टली रिलेटेड होते हैं, जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन से क्या होते हैं बेटा, डायरेक्टली रिलेटेड होते हैं। जैसे अगर हम मालिक की बात करें तो भैया बिजनेस किसका है, मालिक का ही तो है। अगर हम बीओडी की बात करें यानी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की बात करें तो वो भी तो आपका डायरेक्टली रिलेटेड होता है। अगर हम किसी सीईओ की बात करें यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, सीईओ, ठीक है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, या हम किसी मैनेजर की बात करें तो ये सारे के सारे आपके क्या कहलाते हैं, internal user of the financial accounting कहलाते हैं। और जैसे ही हम एक्सटर्नल की बात करते हैं तो एक्सटर्नल मतलब बाहरी लोग। अब बाहरी में कोई भी आएगा, अब बाहरी में आपके कस्टमर भी आएंगे, आपके क्या आएंगे, कस्टमर भी आएगा, आपका गवर्नमेंट भी आएगा, आपका सप्लायर भी आएगा, आपका क्या आएगा बेटा, सप्लायर भी आएगा, या यहाँ तक कि आपका क्या आएगा, बैंकर भी आएगा, जिससे आपने क्या ले रखा है, लोन ले रखा है। तो ये आपके वो यूज़र हैं जो आपके क्या हैं बेटा, फाइन, एक्सटर्नल रिलेटेड हैं। पॉइंट क्लियर हो गया। यानी अगर हम Financial की बात करेंगे तो Financial कितने यूज़र से डील करता है, दो यूज़र से डील करता है। वन आपका internal and second one is the क्या बेटा जी, एक्सटर्नल।
लेकिन जैसे ही आप मैनेजमेंट की बात करते हो, आप किसकी बात करते हो, मैनेजमेंट अकाउंटिंग की बात करते हो, तो कल मैंने आपको पढ़ाया था कि मैनेजमेंट अकाउंटिंग में, क्योंकि मैनेजमेंट अकाउंटिंग क्या है, इंटरनल पोर्शन है। मैनेजमेंट अकाउंटिंग क्या है आपका, इंटरनल पोर्शन है, यानी यहाँ पे एक्सटर्नल का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। यहाँ पे एक्सटर्नल का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, यानी जो भी हमें रिपोर्टिंग देनी है वो सिर्फ और सिर्फ किसको देनी है, इंटरनल यूज़र को देनी है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा, समझ में आ गया। तो देखिए पहला डिफरेंस यही कहता है आपका, कहता है कि external user like a stock holder, creditor and regulation. Internal user की यहाँ पे हम बात करेंगे तो ये मैनेजर, ऑफिसर एंड एम्प्लॉय, यानी ये एक्सटर्नल और ये financial अकाउंटिंग आपका एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों से डील करता है, और मैनेजमेंट अकाउंटिंग सिर्फ आपका किससे डील करता है बेटा जी, एक्सटर्नल इंटरनल से डील करता है। बात क्लियर हो गई इतनी। दूसरा पॉइंट कहता है आपका टाइप ऑफ रिपोर्ट, यानी financial अकाउंटिंग में हमें किस तरीके का रिपोर्ट तैयार करना होता है। तो अगर हम फाइनेंस की बात करें तो फाइनेंस में देखिए हमें क्या बनाना पड़ता है भाई, Financial पोजीशन पता करने के लिए बैलेंस शीट बनाना पड़ता है, इनकम स्टेटमेंट पता करना पड़ता है ताकि हमें ये पता चल सके कि हमें प्रॉफिट हुआ है या क्या हुआ है, लॉस हुआ है। साथ ही साथ हमें क्या पता करना होता है, कैश फ्लो स्टेटमेंट पता करना होता है। भाई कैश फ्लो की सहायता से हम क्या पता कर सकते हैं कि कितना इनफ्लो हुआ और कितना क्या हो गया आपका आउटफ्लो हो गया। यहाँ पर हम थोड़ा सा आपको रिवाइज कराना चाहेंगे कि जब भी, भी हम कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाते थे, क्योंकि आगे के चैप्टर में कैश फ्लो फंड फ्लो आएगा, जब हम कैश फ्लो की बात करते थे बेटा तो हम कैश फ्लो में दो एक्टिविटी पढ़ते थे, याद है सबको? पहली क्या एक्टिविटी थी, इनफ्लो, और दूसरी आपकी एक्टिविटी क्या थी, आउटफ्लो। अब इस एक्टिविटी को फिर हम तीन भागों में क्लासीफाई कर देते थे। इस एक्टिविटी को हम कितने भागों में क्लासीफाई कर देते थे, तीन भागों में क्लासीफाई कर देते थे। यानी इनफ्लो को भी तीन भागों में क्लासीफाई करते थे और आउटफ्लो को भी कितने भागों में क्लासीफाई करते थे, तीन भागों में। एक होता था आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी, एक होता था आपका क्या, ऑपरेटिंग एक्टिविटी, एक होता था आपका क्या, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, और एक होता था आपका क्या, फाइनेंसिंग एक्टिविटी। यानी inflow operating, outflow operating, out inflow investing, outflow investing, inflow financing आपका आउटफ्लो फाइनेंसिंग, यही होता था ना हमारा। और साथ ही साथ हम इसमें दो मेथड भी लगाते थे, डायरेक्ट मेथड और क्या आपका इनडायरेक्ट मेथड। आगे चल के पढ़ेंगे, निश्चिंत रहिए आप लोग। तो अगर हमें रिपोर्ट की बात करनी पड़े तो यहाँ पे हम बैलेंस शीट बनाएंगे, इनकम स्टेटमेंट बनाएंगे और क्या बनाएंगे आपका कैश फ्लो बनाएंगे। लेकिन जैसे ही हम मैनेजमेंट की बात करते हैं, सर मैनेजमेंट में कौन कौन सा रिपोर्ट लगता है, तो मैनेजमेंट क्योंकि इंटरनल रिपोर्ट है तो हमें यहाँ सबसे पहले क्या बनाना पड़ता है, जॉब Cost शीट बनाना पड़ता है।
Cost of the goods manufactured बनाना पड़ता है, यानी कितना रुपया कितना रुपया एक प्रोडक्ट को बनाने में लगना है या टोटल प्रोडक्ट बनाने में कितना रुपया आएगा, उसकी ओवरऑल कॉस्टिंग क्या है बजट के माध्यम से। और फिर उसके बाद अगला क्या था आपका, प्रोडक्शन Cost रिपोर्ट, यानी जो हमने सोचा था कि भाई इतना रुपये में ये प्रोडक्ट बनाएंगे, क्या उतने रुपए में ही वो प्रोडक्ट बना कि नहीं बना, ये सारी चीज़ें आपको किस में बनानी पड़ेगी, आपके Management Accounting में बनानी पड़ेंगी। बात क्लियर हो गई। फिर उसके बाद हम बात करते हैं फ्रीक्वेंसी ऑफ रिपोर्ट, यानी आप अपने रिपोर्ट को कब कब बनाएंगे, क्या क्या टाइम होगा। तो अगर हम यहाँ पे बात करें तो हम Financial रिपोर्टिंग दो तरीके से करते हैं, या तो क्वार्टरली बेसिस पे या तो क्या होता है एनुअल बेसिस पे। क्वार्टरली बेस का मतलब क्या है कि भैया तीन तीन महीने में अब बनाए बनाएंगे हम। भाई बड़ी कंपनी है तो बड़ी कंपनी अपनी जो बैलेंस शीट बनाती है या प्रॉफिट एंड लॉस बनाती है वो क्वार्टर के बेस पे बनाती है। आपने न्यूज़ में देखा होगा, न्यूज़ में देखा होगा तो न्यूज़ में एक स्टेटमेंट रहता है कि मारुति सुजुकी ने इस क्वार्टर में इतना लाभ कमाया। तो इतना लाभ मतलब वो क्वार्टरली अपना स्टेटमेंट क्या कर रहे हैं, बना रहे हैं। तो जितनी भी बड़ी कंपनियां होती हैं वो क्वार्टरली बेस पे अपना बैलेंस शीट रिपोर्ट तैयार करती हैं और जो छोटी छोटी कंपनियां होती हैं वो अपना एनुअल रिपोर्ट तैयार करती हैं। लेकिन जैसे ही हम मैनेजमेंट की बात करते हैं बेटा, तो मैनेजमेंट में कोई टाइम पीरियड नहीं है। भैया जब आवश्यकता होगी तभी हम रिपोर्ट बनाएंगे, क्योंकि आपको एक चीज़ पता होना चाहिए कि जो बिजनेस इन्वायरमेंट है वो डायनेमिक नेचर का है। डायनेमिक नेचर का मतलब कि भैया बिजनेस आपका क्या होता है, समय समय पे हर समय परिवर्तित होता रहता है। जो चीज़ आज सुबह लॉन्च हुई है उसका एक घंटे के बाद मार्केट में कॉपी आ जाएगा, ये चीज़ आप जानिए। अब जैसे कोई पिक्चर अगर लॉन्च होती है तो आप अगर देखेंगे तो शाम तक या दो तीन चार घंटे बाद आप उसको किसी न किसी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, हो सकता है ना। तो यानी आपको हर समय ये रख याद रखना है कि भैया कभी भी आपको रिपोर्ट मांगी जा सकती है, मैनेजमेंट आपसे कभी भी रिपोर्ट मांग सकता है। बात क्लियर हो गई बेटा। फिर उसके बाद अगला क्या आता है कि पर्पस ऑफ रिपोर्ट। सर इस रिपोर्ट को हम यूज़ कहाँ करेंगे या इस रिपोर्ट का यूज़ क्या होगा, तो यहाँ पे क्या लिखा है, help to those external user make the decision, credit terms, investment and other decision. अगर हम बात करें बेटा, ध्यान से समझिएगा, अगर आप देखिए मैंने आपसे क्या कहा कि Financial में दोनों यूज़र के लिए रिपोर्ट दी जाती है, इंटरनल के लिए दी जाती है और एक्सटर्नल के लिए भी दी जाती है।
भाई इंटरनल के लिए रिपोर्ट क्यों आवश्यक है ये बताइए। इसलिए ना, अगर हम ओनर के पॉइंट पे बात करें, ध्यान से सुनना, अगर हम किसके पॉइंट पे बात करेंगे, ओनर के पॉइंट पे बात करेंगे, तो ओनर ने एक लाख रुपया मान लीजिए बिजनेस में लगाया, तो ज़रा बताओ साल के आखिरी में उसका एक लाख रुपया कितना बढ़ा, क्या उसको जानने का अधिकार है कि नहीं है? क्या उसको जानने का अधिकार है कि नहीं है भैया? है ना। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने जो पॉलिसी एक जनवरी को बनाई थी, उस पॉलिसी से उसको कितना लाभ हुआ, क्या उसको जानने का अधिकार है कि नहीं है? है। अभी तो पता चलेगा कि पॉलिसी अच्छी है कि ख़राब है। ठीक उसी प्रकार अगर हम एक्सटर्नल की बात करें तो एक्सटर्नल में मैंने आपसे क्या कहा, कस्टमर। क्या कहा मैंने आपसे? Customer, government, supplier, banker. One by one समझते हैं। अगर एक बात बताइए, कस्टमर कंपनी की रिपोर्ट क्यों मांगेगा? अब आप कहोगे कि सर कस्टमर कंपनी की रिपोर्ट क्यों मांगेगा, मतलब? अरे मतलब इसलिए क्योंकि कस्टमर में से ही तो बहुत लोग होते हैं जो आगे चल के कंपनी में पैसा लगाते हैं। अब आप कहोगे सर समझ नहीं आया। अरे भाई आजकल आप लोगों ने देखा होगा कि हर पांचवा व्यक्ति शेयर खरीद और शेयर बेच रहा है। हर पांचवा व्यक्ति शेयर खरीद और क्या कर रहा है, बेच रहा है। कुछ नहीं तो दस है बीस रुपया, सौ रुपया, नब्बे रुपया लगा लगा के कोई ग्रो ऐप से कर रहा है, कोई एंजल से कर रहा है, कोई कहीं से कर रहा है। तो वो देखा जाए तो कंपनी का क्या है, कस्टमर ही तो है। जब तक उसने पैसा नहीं लगाया तब तक वो कंपनी का कस्टमर, लेकिन जैसे ही उसने पैसा लगा दिया वो कंपनी का क्या बन गया, ओनर बन गया कि नहीं बन गया। ठीक उसी प्रकार अगर हम गवर्नमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट कंपनी की रिपोर्ट क्यों मांगेगी? इसलिए मांगेगी ना कि क्योंकि गवर्नमेंट को क्या चाहिए, टैक्स चाहिए ना। भाई गवर्नमेंट ने जो रूल और रेगुलेशन बनाया है उसके हिसाब से कंपनी को चलना चाहिए कि नहीं चलना चाहिए। कंपनी के लिए क्या रूल है सर? कंपनी एक्ट 2013। कंपनी के लिए और क्या रूल है? incometax एक्ट 1961। और क्या रूल है? कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872। और क्या रूल है? इंडियन नेगोशिएबल एक्ट। और क्या रूल है? पार्टनरशिप एक्ट। तो जितने भी रूल बनाए गए हैं या सेबी के द्वारा बनाए गए हैं या कंपनी एक्ट के द्वारा बनाए गए हैं या कोई भी लॉ के द्वारा अगर बनाए गए हैं, तो क्या उसको फॉलो होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? तो उसको फॉलो होने के लिए कंपनी टाइम टू टाइम क्या मांगती है, रिपोर्ट मांगती है, गवर्नमेंट रिपोर्ट मांगती है। अगर आपने देखा होगा तभी कुछ दिन पहले एक पेटीएम का केस हुआ है। पेटीएम, पेटीएम पे आपने देखा होगा कि पेटीएम हो सकता है कि बंद हो जाए। बंद हो जाए क्या, बंद होने वाला ही है। पेटीएम वॉलेट और पेटीएम बैंक, क्यों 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 क्यों? कारण क्या है? कारण ये कि भैया कब पेटीएम ने कुछ ना कुछ लू फॉल दिखाया होगा, और ये लू फॉल किसके पास, किसको पता चला होगा? गवर्नमेंट को ही तो पता चला होगा। तो गवर्नमेंट ने आरबीआई को कंप्लेन किया होगा, आरबीआई ने फिर रगड़ा फिर पेटीएम को भी। तो देखो आप। अच्छा, सप्लायर क्यों मांगेगा सर, सप्लायर क्यों रिपोर्ट लेगा? अरे सप्लायर कौन होता है ये बताओ। सप्लायर वो पर्सन होता है जो सामान को सप्लाई करता है। अब सामान को सप्लाई कैसे करेगा? या तो नगद में करेगा या तो उधार में करेगा। तो नगद में कर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर उधार में कर रहा है तो क्या उसको पैसे मिलने की चिंता होगी कि नहीं होगी? पता चला मैंने किसी विजय माल्या जैसे व्यक्ति को गुड्स सप्लाई कर दिया या किसी नीरव मोदी जैसे व्यक्ति को गुड्स सप्लाई कर दिया। चला मैंने सामान भेजा, दो दिन बाद पता चला भैया लंदन में पहुंच गए हैं, हमारा पैसा कहाँ गया? खेला हो गया ना हमारे साथ तो। ठीक है, तो सप्लायर भी बड़े चतुर होते हैं, सामान उसी को उधार देते हैं जिसको पता होता है कि ये सामने वाला व्यक्ति पैसा क्या कर लेगा, दे लेगा। और पता कैसे चलेगा? जब वो सामने वाले की रिपोर्ट को देखेगा। और फिर उसके बाद बैंकर, अरे वो व्यक्ति जो पैसा क्या करते हैं, उधार देते हैं। तो क्या बैंकर के पास, जैसे मान लीजिए आप किसी बैंक के पास जाते हो लोन लेने के लिए, तो वो आपसे क्या डॉक्यूमेंट मांगता है? वो आपसे तीन तरीके का डॉक्यूमेंट मांगता है, ध्यान से सुनिएगा। नंबर वन, आपसे कहेगा सर पैन कार्ड लाओ। नंबर टू, आधार कार्ड लाओ। नंबर थ्री, I T R लाओ या फिर इनकम प्रूफ लाओ। यही तो मांगता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं मांगता। तीन चीज़ें मांगता है। I T R, I T R मतलब कि ये पता चल जाएगा ना कि भैया साल भर में कितना पैसा तुम कमाए हो। I T R की सहायता से क्या पता चल जाता है कि साल भर की आपकी इनकम क्या है। या फिर आप उसको इनकम प्रूफ दो, I T R नहीं दे रहे हो तो क्या दो, इनकम प्रूफ दो। क्लियर हो गया। तो ये चीज़ें क्या हैं, ये कौन से यूज़र हैं, एक्सटर्नल यूज़र ही तो हैं। क्लियर हो गया बेटा, बातें समझ में आ गई कि इंटरनल यूज़र और एक्सटर्नल यूज़र उस रिपोर्ट की डिमांड करते क्यों हैं। तो यहाँ पे ज़रा देखिए क्या लिखा है, कहता है help those external user make the decision of the credit terms, investment and the क्या अदर डिसीजन। और अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पे क्या लिखा है, assist the internal user in the planning and controlling decision making process. यहाँ पे कितने पॉइंट के बारे में चर्चा हो रही है, देखिए क्या लिखा है, कहता है प्लानिंग, कंट्रोलिंग, डिसीजन मेकिंग। तीन चीजें को, तीन चीजों की बात हो रही है। जो मैनेजमेंट रिपोर्ट है वो तीन तरीके से कार्य कर रही है। पहला क्या है, प्लानिंग। अच्छा एक बात बताइए, प्लानिंग किस समय के लिए किया जाता है, प्रेजेंट के लिए, फ्यूचर के लिए या पास्ट के लिए? बताइए प्लानिंग किसके लिए किया जाता है? फ्यूचर के लिए। प्रेजेंट में रह के फ्यूचर के लिए। क्या कभी आपने पास्ट के लिए प्लानिंग किया है क्या? अरे आप कर, करोगे भी तो करके क्या कर लोगे ये बताओ। अगर आप फ्यूचर के लिए प्लानिंग करोगे, मैं सॉरी पास्ट के लिए प्लानिंग करोगे बैठ के, तो कुछ होगा क्या? कुछ होगा नहीं। हाँ, आपको पागलों की कैटेगरी में बैठा दिया जाएगा, समझे? तो जो हम प्लानिंग करते हैं वो कब की करते हैं? आपके फ्यूचर के लिए। अच्छा, प्लानिंग करने के बाद क्या करना है? डिसीजन लेना है।
कंट्रोल करना है कि भैया ये काम सही से हो या काम सही से क्या हो, होना चाहिए। क्लियर हो गया बेटा? क्योंकि कंट्रोलिंग के बिना एक चीज़ जानिए बेटा, कंट्रोलिंग के बिना अक्सर रिजल्ट विपरीत आता है। जैसे सपोज करो कि आप गाड़ी चला रहे हो, 80 90 100 की स्पीड से आप गाड़ी चला रहे हो और एकाएक अगर कुछ रोकना पड़ा गाड़ी को तो उसके लिए ब्रेक होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? Controlling is just like a brake, controlling is just like a brake. और अगर आपका ब्रेक सही है तो 90 की स्पीड में भी आपकी गाड़ी रुक जाएगी, 150 की स्पीड में भी आपकी गाड़ी क्या हो जाएगी, रुक जाएगी। लेकिन अगर आपकी ब्रेक सही नहीं है तो बेटा बीसों की स्पीड में चलोगे ना तो भी आपकी गाड़ी नहीं रुकेगी, और पैर वैर से रोकोगे तो पैरों चला जाएगा, ये भी जानो। ठीक है, समझ में आ गया इतना। अब आगे पॉइंट कहता है कि sir focus on a report, focus for the report. देखिए फोकस की जब हम बात करते हैं तो इसमें क्या लिखा है, pertain to the company as a whole as a G A A P structure. देखिए जी ए ए पी को कहते हैं हम लोग general accepted accounting principle, generally accounting, generally accounting, generally accepted accounting policies, accepted accounting policies. ठीक है, ये शब्द आप लोगों ने ज़रूर Financial में ज़रूर पढ़ा होगा। ठीक है, तो जो हम प्रिंसिपल फॉलो करते हैं, अगर आपको Financial अकाउंटिंग के प्रिंसिपल याद हो, मैं थोड़ा सा याद दिलाऊंगा। सबसे पहला आपका प्रिंसिपल क्या था, going, cost, materiality, full disclosure, conservative, money measurement, accounting period. तो आपको इन प्रिंसिपल के हिसाब से अपने बुक्स ऑफ Account को क्या करना है बेटा, प्रिपेयर करना है। और ये जो बुक्स ऑफ Account प्रिपेयर करेंगे, या तो आप कंबाइंड वे में प्रिपेयर करिए या तो फिर आप कैसे प्रिपेयर करिए, इंडिविजुअल वे में प्रिपेयर करिए। कंबाइंड वे का मतलब है कि 2 साल का, 3 साल का डाटा एक साथ, और अगर इंडिविजुअल यानी एक साल साल सिर्फ एक एक साल का डाटा आप क्या करिए, प्रिपेयर करिए। लेकिन जैसे ही हम इसकी बात करेंगे तो यहाँ पे जी ए ए पी का कोई रूल लागू नहीं होता, पहली बात तो ये जान लीजिए। क्यों? क्योंकि हर कंपनी अपने हिसाब से काम करती है। हर कंपनी कैसे करती है बेटा, अपने हिसाब से काम करती है। हर कंपनी की पॉलिसी अलग है, हर कंपनी का रूल अलग है, तो उसके बताए हुए नियमों के आधार पे हमें रिपोर्ट अपनी क्या करनी है, बनानी है। मतलब हम जिस कल्चर में काम करेंगे उस कल्चर के हिसाब से हमें काम करना है। जैसे हम रिलायंस में काम कर रहे हैं तो रिलायंस का मोड ऑफ मोड ऑफ ऑपरेंडिस अलग होगा, अगर हम दो साल बाद टाटा में चले गए तो उसका role of mode of apprentice क्या होगा, वो भी अलग होगा। फिर हम किसी अन्य कंपनी में चले गए तो उसका भी रोल ऑफ अप्रेंटिस क्या होगा बेटा, अलग होगा। तो हर जगह इसमें क्या लिखा है बेटा जरा पढ़ेंगे। कहता है pertain the department section of the business, very detailed report, no G A A constant. कहता है वेरी डिटेल्ड रिपोर्ट, जैसे मैंने क्या कहा कि जो मोडस ऑफ ऑपरेंडिस रहेगा उसी के आधार पे आपको अपना रिपोर्ट तैयार करना है। बात क्लियर हो गई इतनी। फिर उसके बाद एक पॉइंट और कहता है कि सर नेचर ऑफ रिपोर्ट। तो नेचर ऑफ रिपोर्ट की अगर हम बात करें तो फाइनेंशियली किसकी डील करता है, Financial किसकी डील करता है, मनी की डील करता है ना, मनी से रिलेटेड ट्रांजेक्शन की डील करता है ना। Financial अकाउंटिंग की डेफिनेशन क्या कहती थी कि it is the art of the recording, classification, summarising in the terms of the money. Money शब्द बार बार आ जाता था। तो जो Financial अकाउंटिंग होता है वो किसकी डील करता है, मनी से रिलेटेड डील करता है। लेकिन अगर हम इसकी बात करें मैनेजमेंट की, तो ये मनी के साथ साथ नॉन मनी यानी monetary as well as non monetary information को अपने रिपोर्ट में क्या करता है, दिखाता है। बात क्लियर हो गई इतनी। फिर उसके बाद वेरिफिकेशन ऑफ रिपोर्ट की बात करेंगे तो वेरिफिकेशन की जो रिपोर्ट होती है कि रिपोर्ट कैसे वेरीफाई की जाएगी, तो रिपोर्ट वेरीफाई की जाएगी ऑडिटेड बाय द सीए। भाई रिपोर्ट तभी तो वेरीफाई होगी कि अगर सीए ने ऑडिट कर दिया तो सही है कि गलत है, पता चल जाएगा। और इसमें कहता है नो इंडिपेंडेंट ऑडिट, इसमें कोई भी ऑडिट नहीं की जाती क्योंकि ये मैनेजमेंट के लिए बनाया जाता है और मैनेजमेंट कभी भी अपने कार्यों को किसी दूसरे व्यक्ति के साथ डिस्क्लोज नहीं करती, क्योंकि जो सीए होता है वो एक्सटर्नल होता है। जो सीए होता है वो क्या होता है आपका, एक्सटर्नल होता है। इसीलिए यहाँ पर हम किसी एक्सटर्नल व्यक्ति को नहीं बुलाएंगे कि भैया हमारी रिपोर्ट आके चेक करो सही है कि गलत है। बात क्लियर हो गई बेटा। तो ये वो डिफरेंस है Financial अकाउंटिंग और Management Accounting के, कई बार आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूर याद करके अपने एग्जाम में आप लोग क्या करिएगा, जाइएगा। समझ में आ गया बेटा। अब, अब हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं और हमारा नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका, difference between the cost accounting and management accounting. आइए इसको भी देख लेते हैं। तो Cost accounting और Management Accounting की जब हम बात करते हैं तो देखिए सबसे पहला पॉइंट आपका कहता है नेचर, यानी हम किस ट्रांजेक्शन को उठाएंगे। तो यहाँ पे साफ-साफ क्या लिखा है, it's record the quantitative aspect only. मतलब क्या है, देखिए एक चीज़ जानिए, जैसे अगर आप Financial की बात कर रहे थे तो Financial में मॉनेटरी एंड नॉन मॉनेटरी दोनों आ रहा था। Financial में आपका मॉनेटरी और नॉन मॉनेटरी क्या हो रहा था, दोनों आ रहा था। Cost की बात करेंगे तो ये सिर्फ कौन से डाटा की डील करेगा, क्वालिटेटिव डाटा की ये डील करेगा, लेकिन ये क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों डाटा की ये क्या करेगा, डील करेगा।
ठीक है, ये क्वांटिटेटिव और ये क्वांटिटेटिव और आ, क्या कहते हैं क्वालिटेटिव दोनों डाटा की ये क्या करेगा बेटा, डीलिंग करेगा। पॉइंट क्लियर हो गया। ऑब्जेक्टिव की अगर हम बात करें तो इसमें ऑब्जेक्टिव क्या है, it's record the cost of the producing a product and providing the service. यानी हमें यहाँ पे क्या पता करना होता है, Cost पता करना होता है और Cost को क्या करना होता है, कंट्रोल करना होता है। और अगर हम इसकी बात करें, it's providing the information for the management for the planning and coordination. Planning and the क्या, कोऑर्डिनेशन। बात क्लियर हो गई, क्योंकि मैनेजमेंट में प्लानिंग और कोऑर्डिनेशन की ही बातें होती हैं। साथ ही साथ अगर हम एरिया की बात करें तो ये सिर्फ किस में डील करता है, Cost में डील करता है। तो इसका एरिया क्या होगा, बड़ा होगा कि छोटा होगा? सर छोटा होगा। लेकिन अगर हम इसकी बात करें तो ये सर सब में डील करता है, तो इसका एरिया क्या होगा आपका, बड़ा होगा ना। इसीलिए हमें क्या लिखा है, it is the wider in the scope, it's included the financial accounting, budgeting, taxation and the planning. यानी इसमें सब कवर है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग में सब कवर है। एक चीज़ जान लीजिए भैया, ठीक है, अगर आपको याद हो तो कल मैंने एक बॉक्स, एक डायग्राम आपको बनाया था, एक डायग्राम बनाया था कि नहीं बनाया था? तो देखो मैनेजमेंट अकाउंटिंग क्या बोला था कि financial accounting plus cost accounting बराबर क्या आपका मैनेजमेंट अकाउंटिंग। तो आपका मैनेजमेंट अकाउंटिंग में बेटा जी सब कवर है, क्लियर हो गया। फिर उसके बाद एक पॉइंट और आता है आपका, कहता है रिकॉर्डिंग ऑफ द डाटा. क्या कहता है आपका, recording of the data. Sir कौन से डाटा को हम रिकॉर्ड करेंगे? तो यहाँ पे बेटा पास्ट और प्रेजेंट दोनों फिगर की बात की जाएगी। पास्ट मतलब जो Cost लग चुकी है प्रोडक्ट को बनाने में, जो Cost क्या हो चुकी है, लग चुकी है प्रोडक्ट को बनाने में। लेकिन अगर हम फाइनेंस मैनेजमेंट की बात करें तो मैनेजमेंट किसकी डील करेगा, फ्यूचर की बात करेगा कि नहीं करेगा? मैनेजमेंट किसकी बात करेगा, फ्यूचर की बात करेगा कि सर और कितना लागत लगना है, और कितना लागत लगना है। It is a focused with the projected projection of the figure for the future. फिर उसके बाद डेवलपमेंट की बात करते हैं, कहता है it's develop development in the related to the industry revaluation. यानी जो cost accounting है इसका जन्म कब हुआ, जब हमारे देश में इंडस्ट्री इंडस्ट्री क्या होने लगी, उठने लगी। मतलब जब हमारे देश में भाई वैश्विक, आपको याद होगा जब देश आज़ाद हुआ था तो हमारे पास उतने ज़्यादा संसाधन नहीं थे, ना उतनी ज़्यादा फैक्ट्रियाँ थीं। लेकिन धीरे धीरे जब फैक्ट्रियाँ खड़ी होने शुरू हुई तो भाई सीधी सी बात है, हर फैक्ट्री को अपनी लागत को पता करने का अधिकार होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए फिर इन्होंने किसका क्रिएशन किया, आपका cost accounting का क्रिएशन किया। लेकिन अगर आप मैनेजमेंट की बात करेंगे तो मैनेजमेंट आज के बिजनेस वर्ल्ड की क्या है बेटा, ज़रूरत है कि नहीं है?
मैनेजमेंट अपने अब आप ये देखो यार कि मैनेजमेंट अगर आप अच्छे से करो, जैसे अगर हम एक, एक एग्जांपल लेकर चलते हैं, एक बहुत छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। जैसे अगर आप पहले के घर को देखोगे, जो गांव में घर होते हैं, तो गांव के जो घर होते थे वो तीन चार बिस्सा में बने होते थे, तीन चार बिस्सा में बने होते थे, ठीक है। और तीन चार बिस्सा में ये जान लो कि एक बिस्सा में तो खाली आंगन होता था, फिर किनारे किनारे दरवाजे या खिड़कियां या कमरे बने होते थे। तो वहाँ पे घर बना होता था। आप समझो ध्यान से, वहाँ पे भी घर बना है, लेकिन आप ये देखो कि मान लीजिए अगर आपके पास सिर्फ आधा बिस्सा जमीन है, अगर आप तुलना करिए एक गांव का घर जो तीन बिस्सा में बना है, एक गांव का, एक शहर का घर जो कि आधे बिस्सा में बना है, दोनों में बनाने के लिए क्या मैनेजमेंट की आवश्यकता हुई होगी कि नहीं हुई होगी? यानी हमारे पास जैसी रिक्वायरमेंट होती है हम उसी के आधार पे ही तो काम करते हैं। तो मॉडर्न बिजनेस क्या कहता है? मॉडर्न बिजनेस आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो अपना अपना स्टार्टअप लेकर आ रहे हैं। कोई एमबीए चाय वाला बन जा रहा है, कोई ग्रेजुएट फुल्की वाला बन जा रहा है, कोई बेवफा चाय वाला बन जा रहा है। तो ये धीरे धीरे स्टार्टअप बन रहा है कि नहीं बन रहा है? मॉडर्न बिजनेस की आज की रिक्वायरमेंट क्या है आपका? मैनेजमेंट। और मैं आपको बताऊं, वो लोग अपनी दुकान से ज़्यादा तो इंस्टाग्राम रील से कमाते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा पब्लिसिटी होता है उतना ज़्यादा कस्टमर उनके पास आते हैं। मॉडर्न बिजनेस की क्या है? यही तो रिक्वायरमेंट है, जो दिखेगा वो क्या होगा, बिकेगा। ये चीज़ जानो। फिर कहता है रूल और रेगुलेशन की अगर हम बात करेंगे तो रूल और regulation it's follow the certain principle procedure of recording the cost and different production. इसकी बात करेंगे तो it does not follow the specific rule and regulation. कारण बताया था कि mode of mode of operandi her business का क्या होता है, अलग अलग होता है। क्लियर हो गया बेटा? तो ये आपके डिफरेंस हैं Cost accounting और Management Accounting के। बात क्लियर हो गई। चलिए फिर अब बात कर लेते हैं जो चीज़ हमारी कल छूट गई थी और वो क्या थी आपकी, हाँ, फीचर ऑफ मैनेजमेंट। कुछ ये पॉइंट छूट गया था हमारा ना कल की क्लास में, फीचर ऑफ मैनेजमेंट। तो जब आप फीचर ऑफ मैनेजमेंट की बात करेंगे तो सबसे पहला फीचर क्या है, कहता है it's involve the causes and effect of the numerical result derive from the financial accounting. ध्यान से सुनिएगा, सबसे पहला फीचर कहता है कि जो Financial अकाउंटिंग में आपने रिपोर्ट दी है, जो Financial अकाउंटिंग में आपने क्या दी है, रिपोर्ट दी है। Financial अकाउंटिंग में आपने रिपोर्ट क्या दिया होगा, या तो आपको क्या हुआ होगा, प्रॉफिट हुआ होगा, या तो आपको क्या हुआ होगा, लॉस, या तो आपकी एसेट्स क्या होगी, ज़्यादा होगी, या तो आपकी एसेट्स क्या होगी बेटा, कम हो सकती है। अगर आपकी एसेट्स ज़्यादा है इसका मतलब है कि आपका कैपिटल प्लस लाइबिलिटी, यही वाला फॉर्मूला तो हम लोग यूज़ करते थे। अगर अकाउंटिंग इक्वेशन अगर हम पढ़ते थे तो हम लोग यही तो पढ़ते थे कि एसेट्स बराबर कैपिटल प्लस लाइबिलिटी, इसी को लेकर तो हम रिपोर्ट बनाते थे। तो उस रिपोर्ट का कॉज और इफेक्ट, कॉज मतलब क्या होता है, कारण, इफेक्ट मतलब क्या होता है, प्रभाव। भैया क्या कारण और क्या प्रभाव आया, क्या कारण है कि जिसकी वजह से हमारा प्रॉफिट बढ़ा है, क्योंकि उसी कारण को फिर से किया जाएगा ना, और अच्छे से किया जाएगा। भाई हमने कोई प्लानिंग की, उस प्लानिंग दो ऑप्शन है, या तो या तो फेल हो जाएगी प्लानिंग या तो क्या हो जाएगी, पास हो जाएगी। अगर आपको याद हो एक समय आया था कि जियो ने क्या किया था कि पूरे मार्केट में फ्री डाटा रिवैल्यूएशन ला दिया था, रिवोल्यूशन ला दिया था फ्री डाटा वाला। याद है कि नहीं याद है? एक साल तक, एक साल या नौ महीने तक उन्होंने फ्री फ्री कॉन्सेप्ट दे दिया था। आज भी अगर आप देखेंगे तो फाइव जी फ्री में दे रहे हैं वो लोग, फाइव जी अनलिमिटेड। तो ये जो कॉज है इसका कुछ ना कुछ आगे चल के इफेक्ट होगा कि नहीं होगा? कॉज मतलब जो हमने किया उसका आगे चल के प्रभाव पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? हंड्रेड परसेंट पड़ेगा यार। अब सोचो मेरे पास दो सिम है, एक सिम एयरटेल की है, एक सिम जियो की है। जियो वाले मेरे को फाइव जी फ्री डाटा दे रहे हैं, इसमें मुझे हर बार रिचार्ज कराना पड़ रहा है। तो ज़रा बताओ क्या मैं इसका यूजिंग करूंगा या इसको यहीं पे छोड़ दूंगा? यहीं पे छोड़ दूंगा लेकिन इसकी यूजिंग कंटिन्यू करता रहूंगा। यानी सर देखो कॉज और इफेक्ट दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। अगला पॉइंट कहता है कि management accounting, management accounting is a use for the setting the, शब्द क्या लिखा है, ऑब्जेक्टिव, फिर क्या लिखा है, मेकिंग द प्लान, और फिर to achieve the objective and performance compare. यानी जो मैनेजमेंट अकाउंटिंग होता है वो उद्देश्य और प्लानिंग करता है। भाई उद्देश्य, जैसे सपोज करिए आप यहाँ पे पढ़ रहे हैं, आपका उद्देश्य क्या है? आपका उद्देश्य है सर अच्छे नंबर लाना। तो अच्छे नंबर लाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, हर दिन आना पड़ेगा। यानी अपने व्यस्त समय में से, भाई चौबीस घंटा आपके पास है, उस चौबीस घंटा में से दो घंटा तीन घंटा आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। यही तो आपका प्लान है, और कंटिन्यू देना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि एक दिन पढ़ा फिर दो दिन छुट्टी, फिर दो दिन बाद आए फिर तीन दिन छुट्टी। अगर ऐसा करोगे तो ज़रा बताओ क्या आपका रिजल्ट आपके अनुरूप आएगा? आंसर है नहीं सर। फिर अगला पॉइंट कहता है it does not follow the money measurement concept. Financial accounting क्या करता था, मनी मेजर को फॉलो करता था, लेकिन ये क्या करता है कि सर ये मनी की बात नहीं करेगा क्योंकि ये पॉलिसी मेकर है। पॉलिसी में कभी भी पैसा वाली बात नहीं की जाती कि पैसा गया है या पैसा आया है, इसकी रिकॉर्डिंग करेंगे। फ्यूचर में क्या होगा इसकी रिकॉर्डिंग करेंगे, कैसे होगा इसकी रिकॉर्डिंग करेंगे। क्लियर हो गया बेटा? ये तीन पॉइंट आपको समझ में आ गए। पहला क्या था, इट्स इन्वॉल्व, फिर दूसरा मैनेजमेंट अकाउंटिंग, और तीसरा ये रहा। अब चौथा देखते हैं।
कहता है कि management accounting is a use for the, क्या शब्द लिखा है, फॉरकास्टिंग। और फॉरकास्टिंग किसके लिए की जाती है? फ्यूचर के लिए की जाती है ना। फॉरकास्टिंग किसके लिए की जाती है आपकी? फ्यूचर के लिए की जाती है। फिर कहता है use for the decision making, मतलब निर्णय लेने के लिए। Financial accounting and cost accounting का डाटा हम इसमें क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। फिर कहता है ये इंटरनल यूज़ होता है, Management Accounting का क्या होता है, इंटरनल यूज़ होता है। और Management Accounting आपके लिए क्या शब्द लिखा है बेटा, प्योरली ऑप्शनल है। आपका मन करे तो Management Accounting करिए, और मैं अगर मन करे तो Management Accounting मत करिए, क्योंकि ये कंपनी के ऊपर ऑप्शनल रहता है। और ये किससे रिलेटेड होता है आपके फ्यूचर से रिलेटेड होता है। और इसमें जो रिपोर्ट बनाई जाती है वो कैसी बनाई जाती है आपकी, फ्लेक्सिबिलिटी के आधार पे बनाई जाती है। फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब क्या होता है कि रिपोर्ट कभी भी चेंज की जा सकती है। मतलब जो हमने प्लान किया है, ध्यान से सुनिए, जो हमने क्या कर रखा है, प्लानिंग किया है, वो प्लानिंग अगर सही नहीं चल रही है तो उसको तुरंत हम क्या करके हटाकर दूसरा प्लान ला देंगे कि नहीं ला देंगे। जैसे सपोज करो आप मैच देखते होंगे तो कोई भी बॉलर वो जो कि बहुत बढ़िया बॉलिंग कर रहा है, बहुत बढ़िया बॉलिंग करता था, वो एक पहला ओवर डाला उसने, पहले ओवर में उसने 26 रन पा लिए, दूसरा ओवर डाला फिर उसने 20 रन पा लिए, तीसरा ओवर डाला फिर उसने 26 रन पा लिए। जरा बताओ चौथा ओवर उसे दोगे आप? नहीं सर, ये प्लानिंग, अब देखो प्लानिंग यही थी कि उसी से ओवर कराएंगे, लेकिन अब वो जब इफेक्टिव नहीं है तो उसको कुछ देर का क्या दे देंगे, रेस्ट दे देंगे, कहेंगे भाई तू रुक कुछ देर, कोई दूसरा आके दे देगा। यानी प्लानिंग जो होती है वो फ्लेक्सिबल होती है। बात समझ में आ गई? इतनी इतनी बात समझ में आ गई? चलिए तो फिलहाल आज के लिए इतना ही रखते हैं हम लोग, और नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे तो कुछ और बातें इस चैप्टर की करेंगे, ठीक है। ये पीपीटी अगर आप चाहते हैं तो मुझे आप मैसेज कर दीजिएगा नंबर पे, जो मेरा नंबर नीचे स्क्रीन पे चल रहा है उस नंबर पे आप मैसेज करिएगा, ये पीपीटी हम आपको व्हाट्सएप कर देंगे। बाकी आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए जय महादेव।